नमस्कार, आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए बुरी खबर है। खबर ये है कि महंगाई बढ़ चुकी है और आने वाले समय में और भी ज़्यादा बढ़ने वाली है। ऑटोमोबाइल सेक्टर में अगर बात करें तो आप लोगों को पता होगा काफ़ी समय से सेमीकंडक्टर चिप की एक शॉर्टेज चल रही थी। अभी गाड़ी बनाने के लिए आप पेट्रोल बोले, डीजल बोले, इलेक्ट्रिक बोले, गाड़ी बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल्स चाहिए, रॉ मटेरियल्स की कीमतें बढ़ गई हैं। Steel, Aluminum, rubber, इन सारी चीज़ों की कीमतों में बढ़ोतरी हुई है। हमने अभी हाल ही में अपने गाड़ी के टायर्स बदले थे, टायर्स की कीमतें बहुत बढ़ गई है, पिछले तीन चार महीनों में ही बहुत बढ़ गई है। और खास करके Electric vehicles भी इससे प्रभावित हुई हैं, क्योंकि चाइना से आने के लिए जो फ्लाइट चार्जेस है वो बढ़ गई हैं और बैटरीज वगैरह तो Electric vehicles के सब अभी चाइना से ही इंपोर्ट हो रहे हैं। और सिर्फ यही नहीं, भारत के अंदर भी ट्रांसपोर्ट करने के लिए ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस बढ़ गई हैं। क्यों बढ़ गई है? क्योंकि पेट्रोल और डीजल की जो कीमतें बढ़ गई हैं। तो अब हम आपको मॉडल के अनुसार पिछले चार महीने में हुए प्राइस हाइक के बारे में बताते हैं। सबसे पहले Okinawa Praise Pro, जून महीने में इसकी कीमत थी seventy six thousand eight hundred rupees ex showroom price. अभी अक्टूबर महीने में इसकी कीमत है seventy nine thousand eight hundred forty five rupees. iPraise Plus जून महीने में कीमत थी ninety nine thousand seven hundred rupees, आज के तारीख में है एक लाख छह हजार रुपए। अब हम most popular electric two wheeler company के बारे में बात करते हैं, Hero electric Photon H X, इसकी जो कीमत थी वो थी seventy one thousand four hundred forty rupees, आज के तारीख में इसकी कीमत है seventy four thousand two hundred forty rupees. Optima H X single battery option में इसकी कीमत थी fifty three thousand six hundred rupees, आज के तारीख में ये बिकती है fifty five thousand five hundred eighty rupees में। Optima H X dual battery की अगर बात करें तो इसकी कीमत थी fifty eight thousand nine hundred eighty rupees, आज इसकी कीमत है sixty five thousand six hundred forty rupees. N Y X H X dual battery option sixty two thousand nine hundred fifty four इसकी कीमत हुआ करती थी, आज इसकी कीमत है sixty seven thousand five hundred forty rupees. अब बात करते हैं रिवोल्ट मोटरसाइकिल्स के बारे में। बहुत ही ज्यादा पॉपुलर इलेक्ट्रिक टू व्हीलर है ये भारत में। इसकी जो आर वी फोर हंड्रेड मॉडल थी इसकी कीमत थी एक लाख सात हजार रुपए। आज चार महीने बाद इसकी कीमत में अट्ठारह हजार रुपए की बढ़ोतरी हुई है। इसकी कीमत आज के तारीख में है एक लाख पच्चीस हजार रुपए। Tunwal ब्रांड के मॉडल्स की भी कीमतों में बढ़ोतरी हुई है। स्पोर्ट्स 63 बोल की इनकी जो मॉडल थी उसकी कीमत थी फोर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज, आज उसकी कीमत है forty seven thousand rupees. Tunwal Lithinal L I इसकी कीमत थी फोर्टी सेवन थाउजेंड, आज है फिफ्टी फोर थाउजेंड। Benling Aura इसके विषय में वीडियो भी बनाया है हमने इस चैनल में, बहुत ही पॉपुलर मॉडल है, इसकी कीमत थी सेवेंटी थ्री थाउजेंड रुपीज। आपको बता दें कि कंपनी दिसंबर में प्राइस हाइक करने का सोच रही है। आपके पास समय है, यदि आपको Benling Aura खरीदना था यही समय है। और इसके अलावा Ampere, कोमाकी इत्यादि, सहारा इवॉल्स, ये सब कंपनी ने भी अपने प्राइस हाइक अभी तो नहीं किए हैं लेकिन जल्दी ही करने वाले हैं। उसके अलावा आपको और दो पॉपुलर मॉडल्स के बारे में बता दें, एक है TVS iQube, उसके कीमतों में अभी कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है। और उसके अलावा भारत की सबसे पहली premium electric two wheeler Ather four fifty X, उसकी भी कीमतों में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है। खरीदने का समय यही है। तो कमेंट सेक्शन में अपने विचार जरूर व्यक्त कीजिए और ऐसे और वीडियोस के साथ जल्दी ही मुलाकात होगी। संकल्प करें, विद्युत चुने।